बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। सो आज की हमारी वीडियो है Atmospheric Pressure में वेरिएशन कैसे आती है, Atmospheric Pressure change कैसे होता है इस पर, जो कि class 9th unit number 7 का हमारे पास टॉपिक है। सो सबसे पहले Atmospheric Pressure को मेजर कैसे करते हैं ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बट एक रिव्यू ले लेते हैं। इसको मेजर करने के लिए एक डिवाइस चीज़ होती है जिसको हम बोलते हैं barometer. ठीक है स्टूडेंट। अब ये barometer होती किस तरह की, काम किस तरह करती है, हाँ, वेरिएशन पर जाने से पहले हम पहले थोड़ा सा ये डिस्कस कर लेते हैं। इनफैक्ट ये एक ट्यूब होती है जो कि हंड्रेड सेंटी, हंड्रेड सेंटीमीटर की होती है, हंड्रेड सेंटीमीटर या फिर वन मीटर की ट्यूब होती है। इसको हम एक ट्रफ के अंदर, एक ट्रे के अंदर इसको इन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, इस तरह से। और इसके अंदर हमने मरकरी फिल की होती है, सारी की सारी यहाँ पर मरकरी होती है, ये सारा मरकरी होता है। और अगर हम इसको सी लेवल पर देखें, एट सी लेवल, तो सी लेवल के ऊपर इसकी जो हाइट होती है मरकरी की इस ट्यूब के अंदर फिल होती है वो तकरीबन 76 सेंटीमीटर होती है या फिर 0.76 मीटर होती है। ठीक है स्टूडेंट। स्टूडेंट देखिए, अ, अगर pressure को देखें, मरकरी यहाँ पर भी है ट्रफ के अंदर और इसके अंदर भी मरकरी है। अगर इस साइड पर, इसकी दोनों तरफ पर, इसकी दोनों साइड्स पर मैं pressure को इंक्रीज़ कर दूं इस साइड पर, तो क्या होगा, जितना ज़्यादा यहाँ पर pressure इंक्रीज़ करेंगे उतनी ज़्यादा मरकरी यहाँ से इस ट्यूब के अंदर फिल होना शुरू हो जाएगी, राइट। ठीक है, अगर हम साइड पर pressure अप्लाई करेंगे तो मरकरी ट्यूब के अंदर फिल होना शुरू हो जाएगा। ठीक हो गया। तो जिसकी वजह से ये जो हाइट 76 सेंटीमीटर हो सकता है ये 90 सेंटीमीटर चली जाए। क्लियर। तो जहाँ पर, तो जितनी, याद रखें, जितनी हाइट इस, अ, ट्यूब के अंदर होगी मरकरी की, आई रिपीट, जितनी हाइट इस ट्यूब के अंदर मरकरी की होगी उतना Atmospheric Pressure ज़्यादा होगा। आई रिपीट, देखिए, अ, जितनी अगर हाइट इस ट्यूब के अंदर मरकरी की कम है, पहले 76 है, कम है एज कंपेयर टू 90, 76 है तो Atmospheric Pressure कम होगा एज कंपेयर टू 90। जब साइड पर Atmospheric Pressure बढ़ जाएगा, यानी कि इन्वायरमेंट में ओवरऑल, अगर सपोज ये ट्यूब है, बाकी ओवरऑल Atmospheric Pressure इंक्रीज है, तो कैसे पता चलता है pressure इंक्रीज है? क्योंकि जब pressure इंक्रीज होगा तो मरकरी इस ट्यूब के अंदर फिल होना शुरू हो जाएगा। तो जितनी ज़्यादा हाइट इस ट्यूब के अंदर होगी मरकरी की, उतना ज़्यादा Atmospheric Pressure होगा। क्लियर। और जितनी हाइट कम होगी Atmospheric Pressure उतना कम होगा। अब Atmospheric Pressure को मालूम करने का एक छोटा सा फार्मूला होता है ATM, Atmospheric Pressure। Atmospheric Pressure को हम मालूम करने के लिए, अ, डेंसिटी डेंसिटी, मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख लेता हूँ क्योंकि थोड़ा सा लेंथ, चले मैं यहाँ लिख देता हूँ। pressure हमने मालूम करना है atmospheric pressure, इसका फार्मूला होता है डेंसिटी ऑफ मरकरी, मरकरी को हम एच जी में लिखते हैं, मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में एच जी में लिख लेता हूँ, multiply height of H G, mercury की हाइट इस ट्यूब के अंदर कितनी है, multiply by G, gravitational acceleration. तो इसको हम लिखेंगे रो जी और ये एच, ठीक है। तो स्टूडेंट याद रखें कि जो atmospheric pressure होता है वो अब डिपेंड कर रहा है, जो हम लिक्विड, लिक्विड तो मरकरी यूज़ कर रहे हैं, मरकरी की डेंसिटी ये तो फिक्स होगी thirty thousand, thirteen thousand six hundred इसकी डेंसिटी होगी, और एच अगर मैं सी लेवल पर देखूँ तो सी लेवल पर इसकी हाइट होगी ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स, तो मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स और जी की वैल्यू हमारे पास होगी टेन, तो ये राउंड अबाउट हमारे पास बन जाएगा one zero one three two five pascal, ठीक है स्टूडेंट। और ये pressure होगा जब हम सी लेवल के ऊपर pressure को measure करेंगे। तो ये एक छोटा सा फार्मूला होता है pressure को measure करने का जो कि इसके अंदर यूज होता है। तो स्टूडेंट देखें pressure डिपेंड किस पर कर रहा है, मरकरी तो हम यूज़ करते हैं ये तो फिक्स रहेगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन फिक्स रहेगी। अब पीछे जो चीज़ बचती है वेरिएशन, वो आ रही है हाइट में। हाइट जितनी ज़्यादा होगी इस कॉलम के अंदर, सेवेंटी सिक्स है, यहाँ पर पॉइंट सेवेंटी सिक्स बजाय मैं अगर नाइन्टी सेंटीमीटर ले लूँ यानी कि पॉइंट नाइन ज़ीरो ले लें तो आंसर इससे बड़ा हो जाएगा, हो सकता है आपकी बार थ्री फोर्टी हो जाए, ठीक है। जैसे हम हाइट ज़्यादा पुट करेंगे तो आंसर हमारा ज़्यादा आ जाएगा। हाइट कम हो, हाइट कम होने का मतलब क्या है कि इन्वायरमेंट में atmospheric pressure कम है, pressure कम होगा तो हाइट भी इसकी कम हो जाएगी, तो जिसकी वजह से हमारे पास आंसर जो होगा वो इससे भी कम हो जाएगा। क्लियर? तो स्टूडेंट ये हमारे पास होता है barometer, और इस फार्मूले को यूज़ करते हुए हम atmospheric pressure measure करते हैं। अब आ जाए वेरिएशन कैसे होती है एटमॉस्फेयर में। वेरिएशन का मतलब है कि कैसे, अ, अ, फोरकास्ट को measure किया जाता है, कैसे पता चलता है कि कल बारिश होने का इम्कान है, कल तूफान आने का इम्कान है, कल मौसम खुश्क रहेगा, ड्राई रहेगा एंड सो ऑन, कैसे पता चलता है? तो स्टूडेंट उसको measure करने के लिए भी barometer ही यूज़ करते हैं, उसको इंडिकेट करने के लिए भी barometer ही यूज़ करते हैं। लेकिन क्या प्रोसेस क्या होता है, कैसे पता चलता है? तो आइए पहले आपके माइंड में ये चीज़, ये फॉर्मूला आना चाहिए। मैं इसको साइड पर लिख देता हूँ, pressure is equal to rho G H, ये फार्मूला इसमें हम यूज़ करेंगे। चलें सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला हमारा पॉइंट होगा कि अगर, अ, increase in temperature of air, अगर एयर का टेम्परेचर इंक्रीज हो तो क्या होगा? अगर एयर का टेम्परेचर इंक्रीज हो, देखिए अगर एयर का टेम्परेचर इंक्रीज है तो इसका मतलब ये है कि मॉलिक्यूल की, एयर के मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी, इंक्रीज काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो एयर के मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी, ठीक है। अगर इंक्रीज, अ, काइनेटिक एनर्जी होगी तो उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। वॉल्यूम कैसे इंक्रीज होगा? जब काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी तो मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर हो जाएंगे, एक्सपेंड हो जाएंगे। तो चलिए मैं एक पॉइंट और बीच में ऐड करता हूँ, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी तो मॉलिक्यूल एक्सपेंड हो जाएंगे, ठीक है। अगर मॉलिक्यूल एक्सपेंड हो जाएंगे इसका मतलब है कि वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक हो गया। जब वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा अब क्या होगा? वॉल्यूम इंक्रीज होने का मतलब ये है, देखिए मैं यहाँ पर, अ, फार्मूला लगा लेता हूँ, डेंसिटी का rho is equal to mass over volume, ठीक है। ये हमने पिछले, अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा है कि डेंसिटी हमारे पास होता है वॉल्यूम और, अ, मैस और वॉल्यूम का रेशियो होती है। मैस की हम यहाँ पर बात ही नहीं हो रही, यहाँ पर बात हो रही है वॉल्यूम की। जब वॉल्यूम, अब वॉल्यूम और डेंसिटी का रिलेशन इनवर्स है, वॉल्यूम अगर इंक्रीज होगा तो डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, ठीक हो गया। किसकी डेंसिटी? ये हवा की डेंसिटी है। अब आ जाएं इस वाले केस में, pressure हमने मेजर करना है, तो pressure, अब डेंसिटी हम कम पुट कर रहे हैं, जब हम डेंसिटी कम पुट करेंगे तो हमारा ओवरऑल आंसर भी कम आ जाएगा। जैसे कि सपोज पहले यहाँ पर 10 पुट की तो हमारे पास आंसर हो गया, अ, 100 सपोज, आगे बाद 10 की बजाय हम इसको 5 पुट कर देते हैं, अब आंसर हमारा 50 हो सकता है आ जाए, ठीक है। तो जब हम डेंसिटी को कम पुट करेंगे, क्योंकि डेंसिटी हमारी कम हो रही है, डेंसिटी कम पुट करेंगे उस फार्मूला में तो ओवरऑल हमारा pressure डिक्रीज हो जाएगा। तो हमारे पास यूँ आएगा pressure डिक्रीज, pressure डिक्रीज, तो ओवरऑल pressure हमारा डिक्रीज हो जाएगा। तो हम कहेंगे pressure डिक्रीज है, अगर pressure, अ, pressure हमारा यहाँ पर डिक्रीज हो जाएगा, एनो-, अ, atmospheric pressure डिक्रीज हो जाएगा जब टेम्परेचर बढ़ेगा। इसका मतलब ये है टेम्परेचर, अ, पाकिस्तान के अंदर टेम्परेचर गर्मियों में जून जुलाई में बहुत कम होता है, अ, सॉरी बहुत ज़्यादा होता है, सॉरी रॉन्ग हो गया, जून जुलाई में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। Pressure जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा हवा के अंदर तो atmospheric pressure डिक्रीज हो जाएगा, राइट। इसका हम रिवर्स कर देते हैं, इंक्रीज इन टेम्परेचर है, अगर मैं कह दूं decrease in temperature, decrease in temperature, अगर टेम्परेचर को हम डिक्रीज कर दें, इसका रिवर्स है ये। अब के बारे क्या होगा, अब बीच वाले स्टेप में स्किप करके मैं डायरेक्ट इस पर आ जाता हूँ। इंक्रीज इन टेम्परेचर था तो pressure डिक्रीज था, डिक्रीज इन टेम्परेचर है तो pressure इंक्रीज हो जाएगा, pressure इंक्रीज, ठीक है स्टूडेंट। तो ये स्टूडेंट हमारे पास दो वेरिएशन है जी, टेम्परेचर अगर इंक्रीज हो तो pressure डिक्रीज होगा, टेम्परेचर डिक्रीज हो हवा के अंदर तो हवा का जो atmospheric pressure होगा वो इंक्रीज होगा। इसका मतलब ये है कि अगर pressure, अगर टेम्परेचर कम हो हवा का ठीक है। तो जो हवा दबाव लगाएगी, जो हवा का pressure होगा अर्थ के ऊपर, वो डिक्रीज होगा। और इसका मतलब है अगर हवा के अंदर टेम्परेचर ज़्यादा है, एनवायरनमेंट का टेम्परेचर ज़्यादा है, गर्मियों का मौसम है, तो जो atmospheric pressure एग्जर्ट होगा ऑन द अर्थ वो डिक्रीज होगा। क्लियर? ये था हमारा पहला पॉइंट। अब आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पर। क्लियर सुनिए यहाँ तक? चले अब हम आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पर। दूसरा पॉइंट हमारे पास है, ये था टेम्परेचर का, बात करते हैं मॉइस्चर की। Increase in moisture in air, अगर एयर मॉइस्चराइज्ड हो जाए, एयर के अंदर नमी आ जाए तो क्या होगा? मॉइस्चर मतलब होता है नमी। अगर हवा में नमी हो तो क्या होगा? जो कि अब आपको पता है हवा के अंदर नमी जो स्टार्ट होती है वो तकरीबन अगस्त या सितंबर के महीने में होती है, अगस्त सितंबर के महीने में जब बरसात का मौसम होता है, ठीक है। तो उस बरसात के मौसम में हवा में ऑलरेडी नमी होती है, तब क्या होगा अगर इंक्रीज़ हो जाए? अगर, अ, हवा में नमी ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि वाटर वेपर ज़्यादा है, ठीक है। तो हम कहेंगे वाटर वेपर जो होंगे, वाटर वेपर इंक्रीज, ठीक है। हवा के अंदर नमी ज़्यादा है तो वाटर वेपर इंक्रीज होंगे। अगर वाटर वेपर इंक्रीज होंगे, देखिए वाटर वेपर जो होते हैं ये गैस, क्योंकि वो, अ, नज़र तो आता नहीं, तो it's just like a gas drops, तो गैस के जो मॉलिक्यूल होते हैं उनका जो मैस होता है वो बहुत कम होता है, रिलेटिविटी, रिलेटिव डिक्रीज होता है। तो हम ये कहेंगे कि मैस, हम कहेंगे वाटर वेपर जो है, water vapour is light gas, ये एक लाइट गैस होती है, ठीक है। लाइट गैस है तो इसका मतलब इसका वजन कम है, तो हम कहेंगे decrease in mass, decrease in mass, तो मैस डिक्रीज हो जाएगा। अगर मैस, अ, डिक्रीज है तो अगेन वही फार्मूला पे आ जाएं, rho is equal to mass by volume. अगर, अ, डिक्रीज मैस है, अब इसकी बात वॉल्यूम की बात नहीं हो रही, अब इन दोनों के रिलेशन की बात हो रही है। अब आपको पता चल रहा है कि, अ, डेंसिटी और मैस दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ जाएगा, एक कम होगा तो दूसरा भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैस डिक्रीज है तो डेंसिटी क्या होगी, ऑफकोर्स डिक्रीज होगी। जब, अ, डिक्रीज यहाँ पर पुट करेंगे तो atmospheric pressure भी हमारे पास डिक्रीज हो जाएगा। तो हम कहेंगे atmospheric pressure जो होगा, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ pressure डिक्रीज, ठीक होगा स्टूडेंट। तो इसको हम कहेंगे pressure डिक्रीज होगा। तो इसलिए जब नमी होती है, बरसात का मौसम होता है, तो बरसात के मौसम में चूँकि हवा के अंदर नमी होती है, तब pressure जो atmospheric pressure होता है, जो एग्जर्ट हो रहा होता है by atmosphere on the earth, वो डिक्रीज होगा। क्लियर? इसका हम अगेन उल्ट कर लेते हैं। ये था इंक्रीज इन, इन मॉइस्चर, अब हम कर लेते हैं डिक्रीज इन मॉइस्चर।
डिक्रीज इन मॉइस्चर। अगर decrease in moisture in air हो जाए तो मैं बीच वाला स्टेप क्लिक, अ, स्किप करके मैं डायरेक्ट इस पर आ जाता हूँ। तो ये हमारे पास इंक्रीज था मॉइस्चर तो pressure डिक्रीज, और डिक्रीज हो जाएगा तो ये इंक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब है अगर मॉइस्चराइजेशन कम हो जाए हवा के अंदर तो जो pressure होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो ये थे हमारे पास दूसरा पॉइंट, सॉरी ये दूसरा पॉइंट था, दूसरा पॉइंट था जो हमने पढ़ा मॉइस्चर। पहला पॉइंट हमने पढ़ा, अ, टेम्परेचर के बारे में, दूसरा पॉइंट है हमारा मॉइस्चराइजेशन के बारे में। अब आ जाए नेक्स्ट तीसरे पॉइंट पर। अगर स्टूडेंट ये देखिए, अगर, अ, Atmospheric Pressure, मैं डायरेक्ट इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ, pressure में लिख देता हूँ। अगर मरकरी कॉलम के अंदर pressure सडनली फॉल कर जाए, अगर मरकरी कॉलम का pressure 76 से सडनली डाउन हो जाए, 40 पर आ जाए, तो क्या होगा? अगर ये सडनली फॉल हो जाए, pressure सडनली फॉल हो जाए, तो ये इंडिकेट करता है साइक्लोन को, याद रखना है। अगर pressure सडनली फॉल हो, barometer की हाइट अगर सडनली फॉल हो जाए तो वो इंडिकेट करती है साइक्लोन को। साइक्लोन क्या होता है? तूफान। यानी कि ये, ये इससे ये पता चलता है कि नेक्स्ट चंद टाइम में, चंद घंटों में, नेक्स्ट चंद दिनों में तूफान आने वाला है। ठीक है, और ये हमारे पास तीसरा पॉइंट। और चौथा पॉइंट हमारे पास ये हो सकता है कि अगर यही सडनली फॉल करने के बजाय ये ग्रेजुअली हो जाए तो, तो हम कहेंगे pressure अगर ग्रेजुअली फॉल हो, अगर pressure ग्रेजुअली फॉल हो, आहिस्ता आहिस्ता फॉल हो, सडन के बजाय आहिस्ता आहिस्ता, तो ये पॉसिबिलिटी होती है, पॉसिबिलिटी ऑफ रेन। तो ये रेन की एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि नेक्स्ट कल को या चंद घंटों में या चंद दिनों में रेन होगी, बारिश होगी। ठीक है, तो ये फो, फो, फोरकास्ट जो मेजर करते हैं, weather forcast, वो इसी barometer को यूज़ करके बताते हैं कि नेक्स्ट एक दिन में, दो दिन में बारिशें रहेंगी या बारिश आएगी। एक्चुअल में वो क्या करते हैं, वो Atmospheric Pressure को देखते हैं कि वो ग्रेजुअली डिक्रीज़ हो रहा है या अब्रप्ट, अ, सडनली डिक्रीज़ हो रहा है। सडनली डिक्रीज़ हो तो वो इंडिकेट करते हैं साइक्लोन को, और अगर ग्रेजुअली डिक्रीज़ हो तो वो इंडिकेट करते हैं पॉसिबिलिटी ऑफ रेन को। क्लियर स्टूडेंट? अच्छा, एक और स्टूडेंट है, अ, ये अगर ग्रेजुअली फॉल कर रहा है, अगर ये हो जाए ग्रेजुअली, अगर ये pressure जो है, pressure ही अगर, अ, इंक्रीज हो जाए, सडनली फॉल के बजाय pressure इंक्रीज हो जाए, इंक्रीज सडनली, इसी चीज़ को मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर pressure सडनली फॉल था या pressure सडनली इंक्रीज है, तो ये इंडिकेट करेगा, अ, इंक्रीज हो चुका है, तो ये इंडिकेट करेगा ड्राई वेदर को, ड्राई वेदर के मौसम जो है वो खुश्क है। इसका उल्ट कर देते हैं, इसका उल्ट हमारे पास क्या होगा, pressure जो होगा सडनली इंक्रीज के बजाय, अ, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली इंक्रीज हो तो क्या होगा। अब अगर pressure ग्रेजुअली इंक्रीज हो तो वो इंडिकेट करेगा एक्सट्रीम ड्राई, बहुत ज़्यादा ड्राई वेदर हो जाएगा आपके पास, इतना ड्राई वेदर हो जाएगा कि अक्सर ड्राई वेदर के अंदर, अ, स्किन जो होती है ना वो ड्राई हो जाती है, वो खुश्क हो जाती है, उसके ऊपर दाग बनना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट ये था आज का हमारा topic variation in pressure. Pressure vary कैसे करता है, pressure को measure करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है, और कैसे कैसे टेम्परेचर के लिहाज से कैसे कैसे weather forcast को measure करके आप तक एक न्यूज़ पहुंचाई जाती है। तो उसके लिए ये एक प्रोसेस होता है छोटा सा, जो बहुत छोटे लेवल पर है, बहुत छोटा सा प्रोसेस है, लेकिन इसके अंदर जो, अ, मैकेनिज्म है वो बहुत, अ, अलग से है इससे। क्लियर स्टूडेंट? तो स्टूडेंट ये था हमारे पास आज का topic variation in atmospheric pressure.